देख बे, ये सिकंदर का है टशन और हम बनाएंगे जशन ये 2025 को, कितने नल्ले जो कूद रहे हो, भौक रहे हो, सल्मान खान नी फिल्म सिकंदर के लिए, उसको बहुत स्पेशल मेसेज मेरा है, आप कान खोल के सुन लेना वेटा, ठीक है, बार-बार बताने आपन नहीं हिंदु मुस्लिम सिकंदर के सारे भाईयों को सलाम, मैं हूँ आपको दोस्त, आशू समूत कान, देखो, ट्विटर पे लोग तुम गंदगी फैलाते हो, मुझे कोई फर्क नहीं परता ट्विटर वालों का, ये साले दो कवड़ी के इंसान, ये ऐसे ही चिलाते रहते हैं, गुके, नंगे, ऐसे ही भौकती रहते हैं, लेकिन जो अपने लेवल का कुछ बोलता है, या कच कहेगा, या बोलेगा, तो उसको जवाब देना बनता है, तो मैं सारे उन लोगों से कहना चाहता हूँ जो अपने लेवल के हैं, और जो अच्छा काम कर रहा हैं, अगर उन्ह तुम से कौन कह रहा है, ये फिल्म देखने के लिए नलो, तुम से किसी ने कहा है, सल्मान खान के फैस ने, कि भाईया, आप देखने जाओ, सल्मान खान की बाती छोड़ दो, सल्मान के फैस किसी ने का, भाईया, तुम देखो, साले भूके नंगे, तुम खुद के एक्ट चलता है ना तो जितने जानवर होते हैं चोटे से बड़े ना वो इसके पीट पीछे उसको भला पूरा बहुत कुछ बोलते हैं नहीं किसी की आउकात नहीं होती है कि शेयर से नजरे मिला के बात करें तो वही हाल अपने सल्मान खान का है जिसको पीट पीछे भौकना आए भ चबर दस जवाब देगी और जिस दिनके फिल्म रिलीज हो गई और फिल्म ने रिकॉर्ड बनाएं तो याद रखना यार ऐसी ऐसी वीडियो उसके बाद धका धक आएंगी ना पिर एटली और जितनी फिल्में आने वाली है तुम खाबों में नहीं सोच सकते हैं नलो जित फिल्म रिलीज हो गे जब टीजर हाएगा ना तुम उसके वक्त और उचलोगे और कूध हो गेए और उसमें सबसे धाब सब्सके बोलना बहूं सोच कर बोलना क्योंकि सबका वक्त आता है सबका टाइम आता है तो फिर हम भी करेंगे तो बुरा नहीं लगना चाहिए ठीक ह रही बात में सलमान खान की तो वो सब का बाफ है वो तो निकाल लेगा